हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit। सामने आप देख रहे हैं wrv। अब एक्चुअल में wrv का मतलब जन्म कैसे हुआ वो हम देखें तो honda की जैज़ आती थी, काफ़ी अच्छी ऑफरिंग थी कंपनी की, लेकिन एकदम से जो मार्केट में ट्रेंड आया था भाई Crossover गाड़ियों का, आपने देखा कई गाड़ियां, मतलब हम इटियोस की बात करें, लीवा आती थी, उसका भी क्रॉस वेरिएंट उतारा गया था। उसके अलावा हम देखें तो भाई पोलो का भी निकाला था, लेकिन वो एकदम से जैसे ही ट्रेंड आया वैसे ही चला गया। ये गाड़ी भी उसी के साथ एक wrv क्लैडिंग के साथ आई थी गाड़ी, ये देखिए Crossover लुक था, वो ट्रेंड चला गया, लेकिन इस गाड़ी ने अपनी एक अलग जगह बना ली। उसके बाद जो ट्रेंड आया फिर सब Compact SUV का, सब 4 मीटर SUVs का, उसमें ये घुल मिल गई है। बिल्कुल है Crossover लुक, लेकिन जो टक्कर दे रही है इस समय की ट्रेंडिंग जो गाड़ियां हैं सब 4 मीटर Compact SUVs, उनको रीज़न क्या है, रीज़न इसका ये लुक आप देख रहे हैं। नॉर्मली जो हमारी जैज़ आती थी सिर्फ उसी को क्लैडेड नहीं कर दिया कंपनी ने, नॉर्मली उसी में उठा के क्लैडिंग डाल दी या फिर उसी का जो हमारा ग्राउंड क्लियरेंस है उसे ऊंचा कर दिया, ऐसा नहीं किया कंपनी ने। इसका फ्रंट फेसिया बिल्कुल चेंज किया, इसका रियर चेंज किया, जो कि काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग हो गया। आप देखो ऐसा फील होता है भाई हर चीज़ मैसिव सी, चाहे हम बीच में यहाँ पर देखें honda का लोगो, क्रोम की ग्रिल देखें, और उसके अलावा जो बोनट है, बम्पर की शेप है, बहुत ही ज़्यादा एंगुलर दी हुई है। ये देखो एजेस हैं काफ़ी ज़्यादा और भाई ज़बरदस्ती लगती है देखने में सामने से। देखें इसके हेडलैम्प, तो भाई हेडलैम्प यहाँ पर दिए हैं जो इस समय आज के ज़माने में ज़रूरत है। इतने पैसे अगर खर्च कर रहा है, अब मैंने पैसों की बात कर ही दी है तो भाई बता दूं ग्यारह लाख छियासी हज़ार रुपये की पड़ती है ये इस समय। टॉप एंड वेरिएंट है, बिल्कुल लास्ट में जो we x करके आता है, डीजल में है ये, डीजल की बता रहा हूँ अभी। और डीजल और पेट्रोल में कोई भी Features में डिफरेंस नहीं आता, जो फर्क आता है वो है पैसों का। बिल्कुल पेट्रोल और डीजल में जो डिफरेंस है प्राइसेस का, एक्स शोरूम की बात करूँ एक लाख अट्ठासी हज़ार का है। इसीलिए बहुत लोग हैं जिनकी रनिंग कम है या वो रिफाइनमेंट चाहते हैं, वो जाते हैं पेट्रोल की तरफ, लेकिन वहीं जो भाई एक्स्ट्रा रनर है, मंथ में काफ़ी ज़्यादा रनिंग रहती है, वो चूज़ करते हैं फिर भी, क्योंकि करीब ऑन रोड की बात करें दो लाख दस हज़ार के करीब ऑन रोड डिफरेंस हो जाता है, वो फिर भी डीजल की तरफ जाते हैं। बात करें इसके लुक की, जो इस समय मार्केट में चल रहा है भाई, यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रोजेक्टर है, साथ में एलईडी लैंप है, और यहाँ पर दूर से देखने पर जो इसकी अपीलिंग चीज़ लगती है ना, वो है इसकी ये लाइट्स। भाई काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा लिटरली बहुत तेज़ जलती हैं ये, ये आप देख रहे हो। वैसे देखने में साइड से आपको ज़्यादा पता नहीं चलेगा, लेकिन जैसे ही हम इसके बिल्कुल सामने आते हैं बहुत दूर से विजिबल हो जाती है, और साथ में ये डिफ्यूज़ लाइट भी जलती है। सिर्फ ये पॉइंट नहीं है यहाँ पर, ये भी जलती है पूरी। इस तरह का पूरा लुक है। अंदर काफ़ी ज़्यादा क्रोम का काम है, अंदर क्लियर क्रोम नहीं है, ये आप देखो मैटी टाइप की फिनिश है काफ़ी ज़्यादा। और यहाँ पर भी ओवरऑल डार्क शेड में, डार्क कलर में ये क्रोम का काम काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है। रगड़नेस के लिए जैसा मैंने बताया, क्लैडेड पूरी गाड़ी की है, क्लैडिंग पूरी साइड से होते हुए आगे की तरफ आती है, और यहाँ पर आपको स्किड प्लेट मिलती है इस तरह से।
ऊपर से लग रही है देखने में जैसे भाई आपको एसेसरी का पार्ट हो, लेकिन ऐसा नहीं है। गार्निश जितने भी आपको यहाँ पर क्रोम में दिख रही हैं कंपनी फिटेड ही है ये। नीचे फॉग लैम्प ज़रूर मिलता है आपको, और फॉग लैम्प भी हेलोजन में नहीं है। कंप्लीट जो सेटअप है आपका, ये पूरा का पूरा एलईडी है। नीचे जो फॉग लैम्प है ये भी हेलोजन नहीं है, ये भी एलईडी है। एक बार आपको जला के दिखाता हूँ, ये देखो तो भाई कुछ इस तरह से लुक देती है रोड पर। डीआरएल स्टिल जलते रहते हैं, साइड में आप देखो वहाँ पर फ्लिकर जो कर रहे हैं। और भाई यहाँ पर हमारा आ जाता है मेन लैंप, और उसके नीचे यहाँ पर देख रहे हैं ये हो गया फॉग लैंप। इस तरह से प्योर वाइट प्रीमियमनेस सड़क पे आती हुई जब रात को जलती हैं सारी की सारी लाइट्स एक साथ, अलग ही क्लास देती है। तो भाई ये हो गया हमारा पूरा फ्रंट फ्रंट व्यू। आ जाते हैं साइड प्रोफाइल पे। तो साइड प्रोफाइल में सबसे पहली चीज़ जो हमें दिख रही है वो इसके व्हील्स। और व्हील की बात करें अच्छे खासे 16 इंच के दिए हुए हैं। और सेक्शन देखें 195 60 आर सिक्सटीन, एक सौ पचानवे साठ आर सोलह। और इस तरह के डायमंड कट एलॉय हैं, डिस्क ब्रेक दी हुई है साथ में। और ग्राउंड क्लियरेंस जो दिख रहा है हमें साइड में, भाई ग्राउंड क्लियरेंस में मिला है 188 एम एम का, जो कि काफ़ी सही है। कुछ गाड़ियाँ हैं, मैं ये कहूँ इस समय क्रेटा जो आ रही है उसका 190 है। और अदर कार देखें जैसे X U V three double O है, वो भाई इससे एक सेगमेंट कहते हैं ऊपर है, लेकिन उसका भी 180 आता है, लेकिन इसका 188 है। इन्हीं चीज़ों की वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा मार्केट में टक्कर दे रही है गाड़ी। साइड प्रोफाइल में पूरा देखते हैं, अच्छी खासी हाइट दिखती है गाड़ी की। और भाई व्हील बेस जो अंदर इंटीरियर स्पेस है हमें कैबिन स्पेस व्हील बेस की वजह से मिलता है। व्हील बेस अच्छा खासा इसमें मिल रहा है हमें 2550 एम एम का। ओवरऑल देखें साइड प्रोफाइल में यहाँ पर हमको मिल रहा है मिरर। मिरर में यहाँ पर एलईडी इंडिकेटर साथ में दिया है, फेंडर पे कुछ नहीं है। और ये हमारा इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल के साथ साथ इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल भी है। साइड प्रोफाइल में एक और चीज़ जो हमें दिख रही है वो है भाई इसका काफ़ी ज़्यादा स्लोपी ग्लास, ये आप देख रहे हो। और इसकी वजह से हमें दो दो क्वार्टर ग्लास इसमें मिलते हैं। रियर क्वार्टर में तो मिलता ही है, इंटीरियर कैबिन में जो हमको लाइटिंग देने के लिए वो तो है, लेकिन साथ के साथ यहाँ पर हमको उससे बड़ा फ्रंट में क्वार्टर ग्लास मिल रहा है। ओवरऑल जिसकी वजह से साइड प्रोफाइल आप देख रहे हो ज़बरदस्त विंडो ग्लास एरिया इतना बड़ा लग रहा है इन दो ग्लासेस की वजह से। दो एजेस मिल चुके हैं हमको दोनों एंड पे। और भाई लाइट कलर में ये सारे आपको पिलर दिखते हैं, लेकिन इसमें दिखाई नहीं दे रहे क्योंकि डार्क शेड है। यहाँ पर आपको ये वाला पूरा एरिया जो है ये ब्लैक आउट टाइप का दिख रहा है। बी पिलर भी ब्लैक आउट है, इवन जो यहाँ पर ये चीज़ है ये भी ब्लैक आउट है। फ्लोटिंग रूफ इफेक्ट नहीं मिलता, अगर ये पोर्शन भी ब्लैक आउट हो जाता आपको फ्लोटिंग रूफ इफेक्ट दिखता। यहाँ पर आपको ऊपर रूफ रेल दिख रही है सिल्वर एसेंट में, रगड़ना जैसी आगे और पीछे से दिखती है, साइड प्रोफाइल में कहीं सिल्वर एसेंट नहीं है, तो भाई यहाँ पर आपको मिलता है ऊपर। और उसके बाद देखें हम प्रीमियमनेस, ये देख रहे हैं आपको डोर हैंडल पे कोई ऊपर से क्रोम नहीं लगवाना, साथ में दे रही है कंपनी। और यहाँ पर ये बटन है रिक्वेस्ट सेंसर, रिक्वेस्ट सेंसर का मतलब यही है, बिल्कुल पुश स्टार्ट वगैरह सब कुछ मिल रहा है, कीलेस एंट्री है इसमें। अभी जब इंटीरियर पर जाएंगे वो सारी चीज़ आपको दिखाता हूँ। नीचे आपको पूरी की पूरी रगेडनेस के लिए जो 360 क्लैडिंग दिखती है वो तो है ही, साथ में बॉडी मोल्डिंग भी ऊपर से लगी हुई है, बिल्कुल दो पार्ट है, एक नीचे हुआ और साथ में डोर क्लैडिंग भी आपको दिखती है।
आ जाते हैं भाई इसके पीछे की तरफ। बॉडी में आप क्रीजेस देखो जरा कितने, मतलब जो आगे बोनट पे दिख रही थी हमें मस्कुलरिटी, वही चीज़ आपको पूरी दिखती है। यहाँ से साथ में जाती हुई फेंडर लाइनिंग, और फिर उसके बाद शोल्डर लाइन आप देख रहे हैं किस तरह से जा रही है। और ये एंड हो जाती है बिल्कुल रियर टेल की तरफ। टेल लैंप आपको कुछ इस तरह के मिल रहे हैं। अपडेट हुआ था ये, उसके बाद और ज़्यादा जैसे आपको यहाँ पर अंदर डिफ्यूज सेटअप मिला अमेज में, वैसे ही इसमें यहाँ पर डिफ्यूज सेटअप। अभी आगे लाइटें जल रही हैं, जैसे ही लाइट जलेंगी तो आपको इस तरह का ही पीछे ऑलवेज ऑन लैंप मिलेगी। और अगर हम ब्रेक दबाते हैं तो स्टॉप लैंप आपको यहाँ मिलती है, ये भी एलईडी है। साथ में अगर हम रिवर्स करते हैं, रिवर्स के लिए आपको यहाँ पर एलईडी मिलती है, लेकिन इंडिकेटर आपको अब भी वैसे ही हेलोजन में एम्बर कलर का यहाँ पर मिल रहा है। सिर्फ वही हेलोजन है, उसके अलावा सब कुछ एलईडी सेटअप है। यहाँ वीएक्स की बैजिंग आपको दिख रही है, यहाँ वीएक्स है। और भाई आईडी टेक, पेट्रोल होता तो आईवी टेक, यहाँ डीजल है, ये आईडी टेक है। आपको मिल रहा है यहाँ पर वाइपर, उसके साथ साथ defogger, high mount stop lamp, और ऊपर दिख जाता है हमको शार्क फिन एंटीना। जनरली इस सेगमेंट में देखा जाता है इस टाइप की कार्स में यहाँ पर जो बड़ा एंटीना दिया जाता है वो है, लेकिन यहाँ पर शार्क फिन दिया है तो अच्छी चीज़ है ये। नीचे आपको दिख जाती है यहाँ पर क्रोम की लाइनिंग, क्रोम की पट्टी, और साथ में नीचे यहाँ पर दिख रही है आपको बड़ी सी स्किड प्लेट। चार पॉइंट आपको मिलते हैं यहाँ रियर पार्किंग सेंसर, और उसके साथ साथ ये देखिए दोनों एंड पे मिल जाते हैं आपको रिफ्लेक्टर्स। तो इस तरह से हमारी जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट हो जाती है। ओवरऑल देखने में जैसे आगे मस्कुलर लगती है, पीछे से वैसी मस्कुलरिटी के साथ चौड़ाई काफी लग रही है गाड़ी की, आगे से ज्यादा चौड़ी गाड़ी पीछे से देखने में लगती है। इस तरह से आ जाता है साइड प्रोफाइल पे फिर से। यहाँ पर आपको मिलता है फ्यूल फिलर कैप, पेट्रोल और डीजल कोई सा भी लें आप, इसमें मिलती है आपको टैंक कैपेसिटी 40 लीटर की। इस तरह से हमारा जो ओवरव्यू है वो कंप्लीट हो जाता है, वॉक अराउंड 360 व्यू एक्सटीरियर का। और भाई दोनों साइड आपको रिक्वेस्ट सेंसर बटन मिल रहे हैं, ये देखिए सिर्फ ड्राइवर साइड नहीं है, जो को ड्राइवर साइड है वो भी आपको मिल जाता है। भाई अब बात आती है इसके इंटीरियर की। अब भाई इंटीरियर देखते हैं इसका, और सबसे पहले चीज़ दिखाता हूँ आपको चाबी इसकी कुछ इस तरह से हमको इसकी की मिलती है। लॉक एंड अनलॉक दो ही बटन दिए हैं, किसी और तरह का बूट रिलीज नहीं है या फिर फॉलो मी वगैरह कोई फीचर नहीं है इसमें, सिर्फ ये दो फीचर हैं और दोनों हमको रिमोट की दी हुई हैं। ये चीज़ अच्छी है। ये कुछ लॉक और इसके साथ ये अनलॉक। अब जरा चलते हैं अंदर की तरफ। अंदर जाने से पहले देखते हैं हम इसकी ट्रिम। तो भाई इस तरह की आपको ट्रिम दी हुई है, दो कलर का यूज़ हुआ है ब्लैक के साथ, और हार्ड प्लास्टिक ही है, है ना। जो भी सॉफ्ट टच मिल रहा है आपको, ये मैश आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये सिर्फ मैश यहाँ पर यूज हुआ हुआ है, और उसके अलावा हर जगह हार्ड प्लास्टिक है। यहाँ कंट्रोल्स की बात करें तो भाई चारों कंट्रोल मिल रहे हैं, चारों पावर विंडो के। ऑटो अप एंड डाउन यहाँ पर मिलता है ड्राइवर साइड का, और उसके अलावा ये बटन दिखता है यहाँ पर बाकी की पावर विंडो को ड्राइवर के अलावा इनएक्टिव करने के लिए यहाँ पर मैनुअली आप इसको इलेक्ट्रिकली सेंटर लॉक कर सकते हैं इस तरह से। ये हो गया हमारे जो ओ आर वी एम है उनको इलेक्ट्रिकली एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं लेफ्ट और राइट, और ये हो गया हमको इनको फोल्ड करने के लिए। ये देखिए इस तरह से हो जाएँगे फोल्ड। तो इस तरह से है पूरी कंप्लीट हमारी डोर ट्रिम। ये छोटा मोटा कुछ सामान रखने, वैसे गेट बंद करने के लिए जगह। यहाँ पर आपको एक लीटर की वाटर बॉटल होल्डर मिलता है। उसके अलावा यहाँ पर छोटी जगह स्पीकर ग्रिल यहाँ पर मिल रही है। चारों डोर में आपको स्पीकर ग्रिल मिलती है और उसके साथ साथ दो ट्विटर भी हैं। तो ओवरऑल फोर प्लस टू का सेटअप है इसमें। यहाँ पर चारों डोर में स्पीकर और उसके अलावा डैशबोर्ड में देखो आप, डैशबोर्ड में आपको इस तरह से मिल जाते हैं दोनों साइड ट्विटर। तो भाई अब बैठते हैं इसमें, ज़रा होते हैं कंफर्टेबल। मेन चीज़ है सीट काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, मतलब फील हो रहा है ये कि भाई अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा है। बाकी गाड़ियों से अब तक जो मैंने देखी है उनसे ज़्यादा है। मैं आपको यहीं नाप के दिखाता हूँ, ये आप देखो, मैं जनरली जैसे नापता हूँ, एक ये देखो ज़रा कितना बड़ा मतलब फील हो रहा है खुद मेरे को। और चौड़ाई भी काफ़ी है सीट की, बहुत अच्छे से अंदर स्कूप कर लिया है, स्कूप्स काफ़ी बड़े हैं, सीट्स की चौड़ाई काफ़ी ज़्यादा है। ये चीज़ लिटरली फील हो रही है बैठते यहाँ पर। डैशबोर्ड आप देखो, सबसे पहली चीज़ डैशबोर्ड इस तरह का मतलब सिमेट्रिकल नहीं है ये, यहाँ से चौड़ाई कम है, यहाँ से चौड़ाई ज़्यादा है, क्योंकि इसका लेआउट ही कुछ इस तरह से है। ड्राइवर की साइड फेस्ड है पूरा का पूरा, ये देखिए आप इस तरह तिरछा है, क्योंकि यहाँ अगर ये सीधा रहता है ना तो भाई सामने की चमक वगैरह इस पे लगते हुए दिखाई नहीं देता। अभी ये शीट लग रही है, प्रोटेक्टिव फिल्म लग रही है इस पे, ये आप देखो। और भाई पूरा यहाँ पर ग्लॉसी ब्लैक दिख रहा है आपको, देखो देखने में बढ़िया लग रहा है। और हाँ, ये आपको अभी चमक में दिख नहीं रहा होगा सही से, एक बार इसको जरा यहाँ करते हैं हम ऑन और बार, बिल्कुल ये देखो आप, ये देख रहे हो, अभी आपको सही से दिख नहीं रहा होगा, लेकिन भाई पूरा का पूरा यहाँ पर ऐसा लगता है कुछ है ही नहीं, डार्क ब्लैक। और उसके बाद ये इनएक्टिव बिल्कुल इसमें हमको मिलता है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल। इसको जैसे ही दबाएंगे ये पूरा का पूरा यहाँ से गायब हो जाएगा। जो आपको कंट्रोल दिख रहा है ना, टच रेस्पॉन्सिव है कम्प्लीटली, ये देखो बिल्कुल गायब हो गया भाई। इस तरह से प्रीमियमनेस है, लेकिन विजिबिलिटी कहीं ना कहीं थोड़ी सी कम लगती है। जैसे अभी मैंने ग्लासेस भी लगा रखे हैं, इस वजह से थोड़ा कम दिख रहा है, लेकिन जनरली अगर मैं ड्राइव करूंगा कहीं पर भी और तेज चमक है, ग्लासेस भी हैं, तो वहाँ पर थोड़ा सा विजिबिलिटी कम रहेगी, ये चीज़ कंफर्म है। भाई यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक के साथ ये साटन फिनिश दिख रही है सिल्वर में। पूरा का पूरा जो लेआउट है गाड़ी का उसमें यही चीज़ें, यही एसेंट दिख रहे हैं यहाँ पर देखिए आप। और ये भी आपको वेंट जो मिल रहे हैं ये भी ड्राइवर के साइड टिल्टेड है। ये जो है हमारा ये इंटीरियर के मतलब जो चीज़ होनी चाहिए वो चीज़ है। केवल इसको सुंदर बनाने के लिए ऐसा नहीं है कि केवल सुंदर बनाया जाए, टेढ़ा मेढ़ा ना लगे, वो चीज़ इसमें नहीं है। इसमें जो चीज़ ज़रूरी होती है ड्राइवर की साइड को टिल्टेड, जो ये हमारे अंदर इंटीरियर कैबिन की तरफ, और भाई उसके बावजूद अच्छा लग रहा है इंटीरियर। यहाँ देखते हैं हम ग्लो बॉक्स इस तरह से, ज़्यादा नहीं लेकिन कम भी नहीं, ठीक है स्पेस। और ये तो दिखाई दिया आपको, ये पूरा देख ले। अंदर जो लाइट जलती है वो रेड कलर में है इसमें, यहाँ पर आप देखो, अभी दिख नहीं रही होगी चमक है यार। स्टीयरिंग व्हील पूरा का पूरा लेदर रैप्ड है इस तरह से। यहाँ पर आपको क्रूज कंट्रोल भी मिल रहा है। ये हो गए हमारे कंट्रोल्स। इसको कंट्रोल करने के लिए एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले दोनों चीज़ें मिलती हैं। चार स्पीकर, दो ट्विटर आपको बता ही दिया मैंने। यहाँ पर आपको टेलीफोनिक के कंट्रोल्स मिल रहे हैं, वॉइस कमांड भी इसमें आपको मिल जाता है। ये मैशी को डिज़ाइन दिया है यहाँ पर, अच्छा लग रहा है देखने में, नाइस टच। और भाई एयर बैग, एयर बैग, दो एयर बैग मिल रहे हैं इसमें। और उसके साथ साथ यहाँ देखें हम एडजस्टमेंट, तो ये हो गया ऊपर नीचे और हाँ भाई टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट इसमें आपको मिल जाते हैं। बढ़िया चीज़। ये हो गया हमारे कंट्रोल्स, ये वाइपर का और ये हो गया हमारा जो हमारी हेडलाइट्स हैं या फॉग लैंप है उसका। अब आ जाती है बात अंदर की, मतलब इसके क्लस्टर की। क्लस्टर देखने में काफ़ी ज़्यादा फैंसी है। जो फोर्थ जन हमारी आती थी होंडा सिटी, कहीं ना कहीं उसकी तरह लग रहा है देखने में। 220 की टॉप स्पीड है। एक बार स्वाइप अप एंड डाउन देखते हैं करता है या नहीं। ये कुछ नहीं भाई, स्वाइप अप एंड डाउन नहीं है, लेकिन थीम जो कलर है वो ब्लू ही है जैसा उसमें आता था। यहाँ पर आपको छोटा सा मिल रहा है डिजिटल डायल, और डिजिटल में क्या क्या चीज़ें दिखती है सारी जो भी स्क्वायर शेप में आता है वो यहाँ सर्कुलर शेप में दे दिया है। ऊपर यहाँ पर दिखता है हमको इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी, बीच में आपको ये देखो ये स्टॉक दिया हुआ है, इससे सारी चीज़ें एडजस्ट कर सकते हैं, ओडो वगैरह और बाकी ट्रिप है ट्रिप भी कुछ इस तरह सारी चीज़ें दिखती हैं। यहाँ पर नीचे बाहर आते हैं हमको भाई, जो भी हमारा फ्यूल है, फ्यूल लेवल है उसको शो करता है ये। ये हो गया हमारा टैकोमीटर एनालॉग में है, और ये भी हो गया हमारा एनालॉग में, पूरा सुइयाँ वुइयाँ आपको दिख रही हैं। तो भाई इस तरह से है स्पीडोमीटर। ओवरऑल देखने में यार अच्छा लग रहा है इंटीरियर, ऐसा फील नहीं हो रहा किसी भी कम पैसों वाली गाड़ी में या जंतु जुगाड़ वाली गाड़ी में, क्योंकि कोई भी ये कह सकता है केवल क्लैडिंग ही तो लगाई है, किया क्या है, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसा हमारा चेंज एक्सटीरियर फ्रंट फेस या रियर जैसे चेंज हुआ है वैसे भाई इंटीरियर काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड लग रहे हैं। नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको दिख रहा है भाई ये हो गई हमारी यूएसबी जो हम इससे कनेक्ट करेंगे कोई भी स्टोरेज डिवाइस, ये हमारा चार्जिंग के लिए, और ये 12 वोल्ट का भाई सॉकेट हमारा। यहाँ पर आपको स्पेस दिख रहा है, और भाई इसके साथ ये रिमोट भी है। रिमोट एक बार खोल के दिखाता हूँ मैं स्टीरियो को सेलेक्ट करने के लिए। ये अच्छा टच है कि भाई पीछे कोई भी पर्सन है उसको अगर इसको यूज़ करना है, आप ड्राइवर से चलवाते हैं अपने, तो भाई आपके लिए बहुत सही चीज़ है। ये कुछ इस तरह का आपको रिमोट मिलता है, रिमोट से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। ये दो कप होल्डर यहाँ पर दे दिए। और एक और चीज़ थी, कप होल्डर से याद आया, ये देखो ये कितना अच्छा टच दिया है। मतलब पहली जनरेशन की जो हमारी डिज़ायर वगैरह आती थी तो उसमें भी यहाँ पर दिए जाते थे, स्विफ्ट में भी था। और ठंडी हवा आती रहेगी, एसी वेंट के बिल्कुल सामने, कोई भी आप कप वगैरह रखेंगे तो उसमें ठंडा रहेगा। ये एक्स्ट्रा दिया है इसके लिए, मतलब एक दो तीन चार, मैं इसी को केवल वेंट गिन रहा हूँ, लेकिन उसके साथ साथ इस वेंट को दो जगह बांट दिया है, और सिर्फ इसीलिए कि इसकी तरफ आप कोई भी इसमें ड्रिंक रखेंगे उसकी तरफ उसको फोकस कर सकते हो, तो ये बढ़िया होगा। एक चीज़ मुझे बढ़िया नहीं लगी बिल्कुल भाई, कितना ही छोटा सा, मतलब आप देख रहे हो बिल्कुल जो रेसिंग गाड़ी होती है उनके छोटे छोटे दिए जाते हैं, लेकिन इसमें क्यों दिया ये। छः स्पीड का गियर बॉक्स है, इस तरह से कन्वेंशनल रियर है, लेकिन भाई उतना ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, लेकिन भाई बिल्कुल अपनी जगह पे सेट बैठ रहा है। ये चीज़ अच्छी है, एंगेजमेंट बढ़िया है इसका, लेकिन बढ़िया ये नहीं लगा, बहुत ही छोटा सा है। मतलब प्रीमियम फील यहाँ पर होनी चाहिए। मैं इससे बहुत ज़्यादा लगाव रखता हूँ, जो भी गियर नॉब होते हैं बहुत बढ़िया क्वालिटी का होना चाहिए, तभी अंदर फील एक चलाते हुए मज़ा सा आता है। ये आपको यहाँ पर पूरा का पूरा सैटन फिनिश जैसा मैंने यहाँ बताया था आगे, और भाई नीचे आपको बेस भी लेदर का मिल रहा है। तो भाई ये हो गया स्पेस, यहाँ पर छोटा स्पेस दिया सिक्के बाहर रखेंगे, एंड आर्म रेस्ट यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ये रहा कुछ, ये उठाते हैं, हाँ ये हो गया, यहाँ पर भी स्पेस दिया हुआ है। कूल्ड नहीं है ये ये थोड़ी सी कमी है, लेकिन ओवरऑल बढ़िया है, ठीक है। तो ये हो गया आगे का स्पेस। यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर आपको बिल्कुल यहाँ पर मिल रहा है आपको वाइजर में मिरर, और उसके साथ साथ यहाँ देखते हैं, यहाँ पर भी मिल रहा है आपको वाइजर में मिरर, ये रहा। अब आ जाती है बात यहाँ की और यहाँ की। बिल्कुल इसमें Sunroof भी मिल रही है आपको, जो कि अगर Top model कोई लेता है, खासकर honda जैसे रेपुटेड ब्रांड से, तो बिल्कुल चाहता है कि मेरे को Sunroof मिले, और वो भी इस कैटेगरी में, इस प्राइसिंग में। सबसे पहले तो ये लाइटिंग हुई, लाइटिंग कुछ इस तरह से ऑन एंड ऑफ ये हो गया, और उसके बाद ये Sunroof है। Sunroof एक बार मैं इसे ऑन, हाँ ऑन है ये, यहाँ देखो कुछ इस तरह से खुल जाएगी। पेनोरमिक नहीं है, जो प्रीवियस जनरेशन आती थी अब तक जनरली वो आ रही है इसमें, लेकिन सब फोर मीटर में कोई भी पेनोरमिक नहीं है अब तक। ये चीज़ है जिस कैटेगरी में आती है, नहीं तो भाई पेनोरमिक Sunroof ही एक से डेढ़ लाख रुपए की हो जाती है, वो कहाँ अफोर्ड कर पाएंगे अगर प्राइसिंग को कंट्रोल करना है। और ये हो गया हमारा ब्लाइंड, ब्लाइंड को हम मैनुअली बंद कर देंगे। कुछ इस तरह से आगे का पूरा व्यू हो गया है। ग्लास एरिया बहुत बड़ा है, लिटरली जैसा मैंने आपको बताया ग्लास बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा ग्लास एरिया है। और भाई ऐसा यानी यहाँ से बैठ के मुझे ये फील हो रहा है कि भाई काफ़ी ज़्यादा बिल्कुल आसमान मुझे दिख रहा है यहाँ से, ये चीज़ मैं बैठ के हो रही है फील। ये हो गया आगे का। और एक चीज़ मैंने दिखाई नहीं अभी, भूल गया मैं। सबसे पहले यहाँ डेड पैडल नहीं, डेड पैडल नहीं है, लेकिन स्पेस है, आप पैर रख सकते हैं। और एक चीज़ थी कि आपको यहाँ पर हाइट एडजस्टमेंट मिल जाता है, बिल्कुल सीट हाइट एडजस्टमेंट इसमें दिया हुआ है। लेकिन दोबारा से कहूँगा सीट भाई लिटरली बहुत चौड़ी है, इसमें कोई भी अपहोल्स्ट्री देनी चाहिए थी, मतलब इसमें लेदर वगैरह रैपिंग या लेदर ही देते, लेकिन वो देना चाहिए था। तो इस तरह से हो गया ये आगे का स्पेस। अब आती है इंटीरियर की, अपने हिसाब से मेरी सेट है सीट, और यहाँ पर बैठते हैं भाई, बहुत बढ़िया रूम है, ज़बरदस्त यहाँ पर लेग रूम दिया हुआ है, अंडर थाई सपोर्ट भी बढ़िया है, ये आप देखो चौड़ाई अच्छी खासी है रियर सीट की है। बंदे आ जाएंगे मतलब इसमें तीन मीडियम बिल्ड के बंदे बहुत आराम से बैठेंगे, शोल्डर रूम की कोई कमी नहीं है। हाँ एक चीज़ कमी लग रही है, Top model है लेकिन इसमें आगे जैसे हेडरेस्ट दिए हैं हमारे एडजस्टेबल, पीछे फिक्स दिए हैं, ये थोड़ी सी सही नहीं है चीज़, ये देना चाहिए था। और एक चीज़ बहुत सही सी लग रही है इसमें मुझे कि मतलब अब तक किसी भी गाड़ी में फ्लोर मैंने पीछे का जब बैठते हैं तो इस तरह से स्लोप नहीं देखा, हमेशा सीधा दिखा है। यहाँ पर आपको स्लोप ही है, ये आप देखो इस तरह से पीछे की तरफ डीप है ये। इस चीज़ से ये हो रहा है कि बैठने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील हो रहा है यहाँ पर, और अंदर जूते वगैरह चले जा रहे हैं, ये चीज़ बढ़िया लगी। और ये आप देख रहे हैं आगे का, यहाँ पर हम्प बिल्कुल भी ना के बराबर है, ये समझो बहुत छोटा हम्प है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बैठेंगे बंदे। और आर्मरेस्ट, आर्मरेस्ट भी नहीं है, नो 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 नो, ये चीज़ गलत है, ये होनी चाहिए थी। तो इस तरह से सेकेंडरी लैम्प भी दिया है इसमें, ये आपको दिख रहा है। तो भाई ये है पूरा का पूरा स्पेस, पीछे की तरफ बैठते हैं तो भाई ऐसा फील होता है। ट्रिम आपको ऐसे दिख रही है जैसा आगे था, ब्लैक और उसके साथ में साटन सिल्वर फिनिश वही है। यहाँ पर आपको ये एरिया पूरा मैटी जो दिख रहा है ये पूरा सॉफ्ट टच फैब्रिक का यूज़ है। वाटर बॉटल होल्डर यहाँ पर भी दी हुई है और स्पीकर ग्रिल जैसा बताया था चारों डोर में और दो ट्विटर दिए हुए हैं। भाई इस तरह से हो जाती है जो रियर का स्पेस है वो कंप्लीट। अब आती है बात इसके बूट की।
तो ये आपको दिया हुआ है कुछ इसका बूट स्पेस, डीप नहीं है, ये बढ़िया है। अगर इसके वॉल्यूम की बात करें तो भाई 366 लीटर है भाई, सही है, बढ़िया है, चौड़ा ज़्यादा है, डीप ज़्यादा नहीं है, ये चीज़ अच्छी है, प्रैक्टिकल है। यहाँ पर आपको लाइट भी दी हुई है और भाई पार्सल ट्रे साथ में मिल जाती है, कुछ इस तरह से पूरा का पूरा व्यू बढ़िया है। एंट्री मतलब काफ़ी ज़्यादा चौड़ी, जैसे मैंने बताया था रियर से देखने में काफ़ी ज़्यादा चौड़ी लगती है, तो सामान रखने में ईजी रहेगा, ये सही है। और साथ में अगर इसको एक्सेस करना है, बड़ा करना है इसको आपको, तो यहाँ पर आपको दिया है फोल्डेबल सीट है, पूरी की पूरी स्प्लिट सीट ऑप्शन नहीं है इसमें, पूरी आप सीट फोल्ड कर सकते हैं, कैपेसिटी और बढ़ जाएगी। ट्रिम पूरी प्लास्टिक है, बढ़िया है, यहाँ हैंडल दिया है, इसको करते हैं आप बंद। और बंद करने से पहले भाई कैमरा भी दिया हुआ है यहाँ पर, ये देखिए रिवर्स पार्किंग के लिए। तो इस तरह से कंप्लीट हो जाती है इनसाइड आउट। अब बात आती है इसके इंजन की, क्योंकि अगर आप ये लेते हैं तो भाई करीब करीब दो लाख दस हज़ार रुपये ऑन रोड जो आप भरेंगे वो आप सिर्फ इसके इंजन की तरफ के लिए भरेंगे। ये हो गया हमारा फ्यूल फिलर कैप और ये हो गया बोनट। क्योंकि पेट्रोल से करीब दो लाख दस हज़ार के अराउंड ये ऊपर चली जाती है, एक लाख छियासी हज़ार के करीब एक शोरूम में डिफरेंस है। तो ये है यहाँ पर हमारा इंजन बोनट, मतलब काफ़ी ज़्यादा हल्का सा फील हो रहा है, लेकिन हम ये चीज़ नहीं देखेंगे केवल वेट में हल्का भारी है। मेन चीज़ है गाड़ी का वजन। गाड़ी का वजन अराउंड चला जाता है साढ़े बारह सौ, बारह सौ चालीस किलो के करीब, जो कि काफ़ी अच्छा है। और उसके साथ साथ भाई एशियन एनकैप में जो सेफ्टी रेटिंग की बात करें तो 4 स्टार ये लेकर आई है गाड़ी, जो कि इंप्रेसिव है। ये हो गया हमारा इंजन, I D tag आपको यहाँ पर दिख रहा है लिखा हुआ। 1500 सीसी का इंजन है और ठीक ठाक अच्छी खासी, मतलब अगर पावर की बात करें तो भाई 98 bhp दे देता है ये। और उसके साथ अगर बात करें हम टॉर्क की तो 200 एन एम का, 200 एन एम का टॉर्क देता है। A B S with E B D इसमें आपको मिल जाते हैं। इस तरह का लेआउट है। और डीजल इंजन जिस परफॉर्मेंस के लिए बने होते हैं लो एंड टॉर्क के लिए, वो चीज़ अच्छे से आपको डिलीवर करता है। यहाँ पर आपको क्लैडिंग पूरी दिख रही है एन वी एच लेवल को कंट्रोल करने के लिए। इसको करते हैं हम कुछ बंद। तो भाई गाड़ी हो जाती है कंप्लीट हमारी। ओवरऑल आपने देखा पूरा इंटीरियर एक्सटीरियर, मतलब अंदर बैठ के ऐसा फील होता है कि हाँ प्रीमियम गाड़ी में हम बैठे हैं। कुछ कुछ चीज़ें बहुत अच्छी लगी, जैसे सीट, सीट काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है इसकी, चौड़ाई बहुत अच्छी है। और उसके बाद बात करें अगर इसके हम फ्रंट लाइटिंग सेटअप की, डीआरएल की लाइटिंग चमक बहुत अच्छी है, सामने से विजिबिलिटी बहुत बढ़िया हो जाती है। और दूसरी चीज़ जो हमारे प्रोजेक्टर है, फॉग लैम्प के साथ साथ हमारे मेन लाइट दोनों की दोनों वाइट एलईडी दी हैं, ये भी चीज़ प्रीमियम है। Sunroof आपको मिल जाती है, वो बढ़िया है। लेकिन उसके साथ साथ छोटी सी कमी जो लगी वो ये है, पीछे के जो हेडरेस्ट हैं वो फिक्स हैं इसमें। और उसके अलावा जो हमारा स्प्लिट सीट ऑप्शन है पीछे, वो होना चाहिए था फोल्डिंग के लिए। तो एट द एंड बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। वी एक्स वेरिएंट था टॉप एंड डीजल में, और अगर प्राइसिंग की बात करें तो भाई ग्यारह लाख छियासी हज़ार रुपये की ये पड़ती है आपको एक्स शोरूम। ऑन रोड की बात करें तो करीब करीब तेरह लाख चौरासी हज़ार, तेरह लाख बयासी हज़ार के करीब, thirteen lakh eighty two thousand की ये आपको पड़ जाती है उत्तराखंड के हल्द्वानी में। मैं हूं उस समय प्लेनेट होंडा हल्द्वानी पर। तो गाड़ी कैसी लगी बताना जरूर, वीडियो कैसा लगा बताना जरूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, गाड़ी अच्छी लगी, आपकी ओपिनियन क्या है गाड़ी के लिए, तो प्लीज़ लाइक करना वीडियो को, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर लेना sansCARi sumit चैनल को। जय हिंद।